हलो फ्रेंड्स वेलकम टो SSC कोचिंग सेंटर दोस्तों आज की वीडियों बात करेंगे मैथ्स के इंपोर्टेंट प्रेशनों की जो एक्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तों मैं आपको बता दूँ मैं वही कोचिंग कराता हूँ जो सेट पैटन के कोचिंग होते हैं एक्जाम में पूछे के कोचिंग होते हैं चलिए स्टार करते हैं पहला कोचिंग आपका दो धनात्मा पूरांकों का गुड़नफल 2048 है और उनमें से एक संख्या दूसरी से दोगनी है तो बताइए कि उनमें से छोटी संख्या कौन सी है के लिए दोस्तों इन चार ओप्शन में से एक ओप्शन आपका सही होगा और आपको क्या दिया गया है दो संख्या दी गई है एक संख्या दोस्तों आपकी यह होगी तो आपको क्या करना है option से उस question को solve करना है clear है, option से solve करेंगे बहुत जल्दी solve हो जाएगा clear है, तो सबसे पहला है पहला option ले लेते हैं, clear है पहला option क्या दे रखा 32 तो सबसे पहले पहला option ले रखा ठीक है, अब क्या कह रहा है, इसमें पकर दो संख्या है ना आपकी दो धनात्मक संख्या है और इनका गुछन। कितना है 2048 है उन में से एक संख्या दूसरी से दुगनी है एक संख्या है वो दूसरी से दुगनी है तो इसका दुगनी हो गया 64 किलियर है तो बताईए कि उन में से छोटी संख्या कौन सी है पहले तो इनका गुड़न फल चेक करेंगे हमारा 2048 आ रहा है के नहीं आ रहां तो क्या करेंगे दोनों का गुणा कर दीजे clear है दोनों का गुणा करेंगे कितना जाएगा 246 के आठ हो जाएगा यहां पर clear है देखिए दोस्तों यदि आपको गुणा करने का trick नहीं पता है तो मैं आपको बता देता है चाहे दो संख्या का गुड़ा हो चाहे तीन संख्या हो चाहे चार संख्या हो दोस्तों दो संख्या हो चाहे तीन संख्या चाहे चार संख्या उसका गुड़ा आप एक ही लाइन में कर लेंगे पूरे का कि लिए इसका करके देखते हैं चार दुनी कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा, यहीं पर कर देता हूं, चार दुनी आठ हो गया, अब करेंगे कि रोस्कुना, चार दुनी बारा, चार दुनी बारा कितना हो जाएगा? चार दुनी बारा, चार दुनी बारा कितना हो जाएगा? चार दुनी बारा कितना हो और हमें कितना आना चाहिए था 2048 यह आना चाहिए था तो इसका मतलब इन दोनों में पहली संक्या और दूसरी संक्या में क्या पूछा गया था छोटी संक्या कौन सी है तो 32 आपकी छोटी संक्या है option number A आपका दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा clear है उम्मीद करता हूँ question आप सबको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा आप जैदी दूसरी संक्या को चेक करेंगे तो 64 रहेगी और इसके आप क्या करेंगे दुगना करेंगे तो 64 का दुगना 128 हो जाएगा इसका multiply करेंगे दोस्तों यह तो बहुत ज़्यादा चला जाएगा हमें तो कितना चाहिए 2048 चाहिए यह जी आप 16 का करेंगे 16 का करेंगे तो 16 है 16 की दुगनी कितना हो जाएगा 32 हो जाएगा इन दोनों का multiply यह जी आप करेंगे तो 2038 नहीं आएगा तो हमारा option number A दोस्तों सही हो जाएगा और मैं आपको बता दू गुड़ा करने का तरीका चाहें दोस्तों दो संख्या हो मालीजे यहाँ पर आपको तीन संख्या दे दी जाती यह वाली पांच, छे, साथ यह तीन संख्या दे दी जाए और इनका गुड़ा करने के लिए कहा जाए तो इसका भी ट्रिक है दो संख्या हो तो दो संख्या का भी है यदि आपको चार संख्या दे दी जाए तो चार संख्या का भी ट्रिक का दोस्तों वीडियो मेंने बनाया हुआ है यदि आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के description में आपको link की मिल जाएगा आप गुणा करना वहां से सीख जाएगे एक line में answer आजाएगा और बहुत जल्दी आजाएगा के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह question आपको अच्छे तरीके से समझ में आगया होगा अब देखेंगे अगला question अगला question है आपका दो संख्या है चार अनुपात पांच के अनुपात में है पहली संख्या में 20% की ब्रद्धी तथा दूसरी में 20% की कमी करने पर प्राप्त संख्याओं में अनुपात होगा के लिए क्या अनुपात होगा पूछा गया है आपको देखिए क्या दिया गया है दो संख्या का अनुपात ये आपकी पहली संख्या हो गई ये आपकी दूसी संख्या हो गई इनका अनुपात क्या है चार अनुपाते पांच दिया गया है खिलिए दोस्तों यहां तो कोई ड उनुपात पांस दिया गया है यदि चार के आप एक जीरो लगा लें चारीस हो जाएगा पांच के आगे एक जीरो लगा लें पचास हो जाएगा तो क्या उनुपात के मान में कोई फरक पड़ेगा नहीं पड़ेगा क्योंकि आप दस से काटेंगे चार वारी जाएगा और प जीरो इसलिए लगाया है calculation में आसानी हो जाएगी किलिए दोस्तों अब क्या कह रहा है पहली संख्या में 20% की ब्रद्धी हो रही है पहली संख्या कितनी है दोस्तों आपकी 40 है पहली संख्या कितनी है 40 इसमें क्या हो रहा है 20% की ब्रद्धी तो दोस्तो 20% की ब्रद्धी होगी तो 100 में प्लस करके लिखेंगे यदि कम ही होगी तो 100 में माइनस करके लिखेंगे यह आपको पता है के लिए 100 में प्लस करके लिखेंगे 20% की ब्रद्धी हो रही है सो में 20 किया 120 हो जाएगा डिवाइड किस से करेंगे दोस्तो 100 से यहाँ 0 से 0 कटेंगे यह 0 से यह 0 जाएगा 12 चौके कितना हो जाएगा 48 हो जाएगा के लिए रहे पहली संग्य क्या होगी दोस्तो आपकी 48 हो गई के लिए दोस्तो अनुपाते अब बाद में क्या गहरा है का दूसरी में 20% की कमी हो जाती है दूसरी संक्या क्या है दोस्तों आपकी 50 है इसमें क्या होगी 20% की कमी होगी तो 100 में से कम करके लिखेंगे ब्रद्धी होती है तो 100 में प्लस करके लिखते है कम ही होती है, तो 100 में से मैनस करके लिखते हैं, तो कितना लिखेंगे, असी, बते में कितना रहेगा, दोस्तों, एक 0 से यह 0 कर जाएगा, यह वाले 0 से यह वाला, ऐक्टние कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा, कि लियए रहा, दूसरी संख्या क्या होगी, आपकी 40 होगी यहां तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए दोस्तों अब देखें क्या होगा इस में यहां पर दिया गया है आपको 48 यहां पर दिया गया है चालिस क्या ये कट जाएगा किसी संग्जा से तो आप इसे काटेंगे तो ये कट जाएगा तो आप का सही आंसर हो जाएगा किलियर है उम्मित करता हूँ ये कोषन भी आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आगया होगा अब देखेंगे अगला कोषन अगला question है आपका राम स्याम से 20 वर्ज छोटा है 5 वर्ज पूर इनकी आयू में 3 अनुपात 5 का अनुपात था बर्तमन आयू का योग बताए के लिए दोस्तों आपसे क्या कहा गया है बर्तमन आयू का योग आपसे पूछा गया है बड़ी आसानी से कर लेंगे एक आपको राम दिया गया है एक आपका श्याम दिया गया है इनका रेश्यो कितना दिया गया है रेश्यो दिया गया है 3 अनुपाते 5 कितना 3 अनुपाते 5 ये दिया गया है दोस्तों एक बात याद रखना ये पांच वर्ष पहले का उनुपात है आपका पांच वर्ष पहले का उनुपात है और आपसे क्या पूछा गया है बर्तमान आयू का योग पूछा गया है अब देखे राम और श्याम से 20 वर्ष छोटा है दोस्तों आपका जो राम है वो स्याम से 20 वर छुटा है किलिए रहे राम देखी यहाँ पर 80 का होगा तो स्याम कितने का होगा 100 का होगा किलिए रहे तो 20 वर छुटा हो गया राम आपका देखी कितने का रहेगा यदि राम आपका 20 का रहेगा तो स्याम कितने का रहेगा 40 का रहेगा इनमें क्या रहेगा दोस्तों हमेशा 20 का अंतर रहेगा किलिए दोस्तों अब राम आपका 20 का है स्याम 40 का हो जाएगा अब राम 40 का हो जाएगा तो यह आपका स्याम 40 की जगे 60 का हो जाएगा राम 60 का हो जाएगा तो आपका स्याम कितने का हो जाएगा जब अंतर आपका 20 है तो क्या करेंगे अनुपातों का भी अंतर कर लेंगे अनुपातों का अंतर कितना आएगा दो आएगा कितना आएगा अनुपातों का अंतर दो आएगा दो से इसमें डिवाइड दे दीजे जब योग रहता है तो अनुपातों का योग करते हैं जब अंतर रहता है तो अनुपातों का अंतर करते हैं दोसे से काटेंगे कितनी वारी जाएगा 10 वार जाएगा किलियर है 10 का मल्टिप्राइस में कर दो कितना आएगा 30 आएगा 10 का 10 में कर दो went like कितना आएगा फाचास आएगा clear है 30 वर्ष और फाचास वर्ष कितना हो गया दोस्तों यह हो गया आपका 80 वर्ष लेकिन यह आपका answer नहीं है यह अनुपा दोस्तों कबका दिया गया था फाच वर्ष पहले का दिया गया था तो आपकी जो आयू निकले के आई है असी वर्स ये निकले के आई है पांच वर्स पहले की आपसे पूछी गई है बरतमान आयू किलियर दोस्तों बरतमान आयू पूछी गई है तो पूरव से पांच वर्स बरतमान में आएंगे तो ये भी 5 वर्ष बर्तमान में आएगा तो इसमें भी 5 प्लस कर दो ये भी आएगा तो इसमें भी 5 प्लस कर दो कितना हो जाएगा ये हो जाएगा दोस्तों आपका 35 पिलस ये कितना हो जाएगा पचपन दोनों को कर दो पिलस बर्तमान में आके कितने होगे होगे 35 और 55 यह होगे दोस्तों 90 के कितना हो गया 90 वर्ष के होगे बरतमान में तो आपसर नमबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा केलियर दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह कोशन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा अब देखेंगे अगला कोशन आपका 15 की पावर 25 में कुल अभाज्य गोडन खंडों की संख्या ग्याद करें देखें जब भी आपको ऐसा कोशन दिया जाएगा तो उसे कैसे सौल करते हैं यहाँ पर जो संख्या दी गई है पंदरा दी गई है तो पंदरा के आपको क्या करना है गोडन खंड करने है पंदरा के गोडन खंड क्या बनेंगे तीन से कटेगा दो से तो कटेगा नहीं तीन से कटेगा कितनी बारी पांच बार और आपको ये पांच कटेगा पांच से एक बार तो कितनी बारी कटा है एक और एक दो संख्या है कितनी संख्या है एक और एक दो संख्या है तो इन दो संख्या होगा क्या करना है आपको पावर में मल्टिप्लाई करना है हमेशा ध्यार रखना पावर कितनी आपकी 25 है संख्या 2 है तो पावर का मल्टिप्लाई आप संख्या से कर दीजे 25 दूनी कितना हो जाएगा 25 दूनी दोस्तों ही हो जाएगा आपका 50 तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 50 के लिए रहे, option number C आपका सही हो जाएगा, वमित करता हूँ, यह question आपको अच्छे तरीके से समझ में आगया होगा, यदि यहाँ पर एक ही संख्या दी गई, आपको यदि दो संख्या दे दी जाएं, या फिर तीन संख्या, या फिर चार संख्या दे दी जाएं, तो कोई बा मान लीजे, आपको 10 की पावर, एक और यहाँ पर 10 दे दिया जाएं, और मल्टी प्लावर, यहाँ पर 7 की पावर, एक और आपको 7 दे दी जाएं, मान लीजे, के लिए रहे, यह question आपको दे दिया जाएं, और इनके आप भाज ये गोड़न खंड होगी संख्या आप से जाएं, तो जब भी आपका गोड़न खंड में एक आएगा, तो उसकी जगह दोस्तों आप एक ही रखेंगे हमेशा, साथ आपकी ऐसी संख्या है जिसका आप गोड़न खंड नहीं कर सकते, यह तो यह तो या तो साथ से ही कटेगी, या फिर एक से ही कटेगी, तो उसकी तो जब भी आपका multiply ऐसा आएगा गुड़न खंड ऐसा आएगा साथ गुड़ा एक बें तो उस संख्या में हमेशा एक रखेंगे आप जब आपको 11 का गुड़न खंड करना है तो 11 का गुड़न खंड क्या होगा यहाँ पर कितनी संख्या है दो संख्या है देखें यहाँ पर दो संख्या है दो का multiply कर दिया था पावर से यहाँ पर दो संख्या है दो का multiply कर दो पावर से दो 25 का multiply कितना हो जाएगा 50 हो जाएगा पिलस, यहां 2 संक्या है, 2 संक्या को multiply कर दोlla power से, 2 धम कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा, यहांपर कितनी संक्या, एक का multiply कर दोlla power से 7 से होगा, एक का multiply तो 7 ही रहेगा, अब सबको आप plus कर दिजए, 20, 50, 70, और 7 कितना हो जाएगा, 87 हो जाएगा, ये दोस्तों आपका answer हो जागा clear है तो उम्मिद करता हूँ यदि आपको 2 संख्या वाला या 3 संख्या या फिर आगे 4 संख्या वाला पूछ ले तो उसे आप solve कर देंगे clear दोस्तों उम्मिद करता हूँ ये question आपको अच्छे से clear हो गया होगा अब देखेंगे अगला question अगला question है आपका 48 की power 20 के कुला भाज्या गुड़न खंडों की संख्या ग्याद करें बहुत simple है दोस्तों 48 की power कितना दिया गया है 20 दिया गया तो क्या करेंगे 48 का गुड़न खंड करेंगे 48 का दोस्तों आप गुड़नखन कर लिजे बड़ा ही आसान है दो से कटेगा कितनी वार 24 वार और 2 से 24 कटेगा कितनी वार 12 वारी और 2 से 12 कटेगा कितनी वार 6 वार और 2 से 6 कटेगा कितनी वार 3 वार और 3 से 3 कटेगा एक बार तो कितनी वारी कटा है, एक, दो, तीन, चार, पांच वार कटा है, कितनी संक्या होगी दोस्तों, पांच होगी, तो पांच का multiply कितने से करेंगे, पावर से करेंगे, तो पांच का 20 से multiply कर दो, कितना आ जाएगा, आपका अंसर 100 आ जाएगा, option number D, पिछले question में देखा था, दो बार कटा है था, तो दो संक्या हो गए थी, यहां पर पांच बार कटा है, तो पांच का multiply करेंगे, पावर में, दो बार कटेगा, तो 2 से करेंगे, चार बार कटेगा, तो 4 से करेंगे, उम्मिद करता हूँ, यह question आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, जितनी ब वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं क्या है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों धन्यवाद